Dear student, we have to discuss about sustainable development as language and sense of belongingness. हम सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस की बात कर रहे हैं तो उसके ऊपर जो फोकस है हमारे पास वो है डिस्क्रिमिनेशन, क्योंकि ये दोनों आपस में इंटरलिंक हैं और हम इसके ऊपर डिस्कस कर रहे हैं कि किस तरीके से जो है ना हमारे पास डिस्क्रिमिनेशन को ख़त्म किया जाए और उसके बदले में आउटपुट की सूरत में हमें सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस मिले। हमने उसके ऊपर एक बात की पॉलिसीज़ के ऊपर। जब हम अफ्रीका की बात कर रहे थे तो हम ये बात कर रहे थे कि हमें ऐसी पॉलिसीज़ वज़ा करनी चाहिए अफ्रीका के अंदर, क्योंकि हम पार्टिकुलर एग्जांपल उसकी दे रहे थे, जिससे ऐसे प्रोग्राम बने, ऐसी स्ट्रेटजी बने कि जो इनइक्वलिटीज़ हैं वो मिनिमम हो जाए, मिनिमाइज किया जा सके, ख़त्म किया जा सके। अब देखिए, यहाँ तक तो बात ये क्लियर है कि पॉलिसी बनाने के लिए पॉलिटिशियंस का एक रोल है। यहाँ पे एक और चीज़ जो है ना हम फोकस करना चाह रहे हैं और डिस्कस करना चाह रहे हैं आप लोगों के साथ कि हम फ़र्ज़ कर लेते हैं कि पॉलिटिशियंस ने एजुकेशन फॉर ऑल बना दिया, पॉलिटिशियन ने क्वालिटी एजुकेशन के स्टैंडर्ड बना दिए, उनका काम था पॉलिसी वज़ा करना, उन्होंने पॉलिसी वज़ा कर दी। अब उसका नेक्स्ट स्टेप जो है, अगर हम फ़र्ज़ करें कि क्वालिटी एजुकेशन की बात करते हैं और ये हमारे पास SDG sustainable development goals जो है उसका गोल नंबर चार है, क्वालिटी एजुकेशन की बात करते हैं और इक्वलिटी की बात करते हैं, इक्विटी की बात करते हैं कि हर बच्चे को असेस होने चाहिए क्वालिटी एजुकेशन की, पॉलिसी बन गई। अगला मरहला क्या है? उसकी इम्प्लीमेंटेशन। अब इम्प्लीमेंटेशन के अंदर सोसाइटी का रोल है। देखिए, हम इससे पहले भी बात कर रहे थे, जब हम इंटीग्रेटेड करिकुलम की बात करते थे ना, तो हमने कहा था कि सोसाइटी अगर उसके साथ अलाइन नहीं होगी तो हम इंटीग्रेटेड करिकुलम नहीं ला सकते। इंटीग्रेटेड करिकुलम डायरेक्ट लिंक है क्वालिटी एजुकेशन के साथ। क्वालिटी एजुकेशन उस वक्त तक नहीं होगी जब आपको जब तक आपको सोसाइटी की सपोर्ट हासिल नहीं होगी।
देखें, पहले नंबर पे हमारे पास है education for all, E F A की बात करते हैं। ई एफ ए तब तक मुमकिन नहीं है जब तक सोसाइटी सपोर्ट नहीं करे। अगर कुछ घर वाले अपने बच्चों को स्कूल में नहीं भेजना चाहते और वो नहीं भेज रहे, तो आप कैसे गोल को पूरा कर सकते हैं? स्कूल में बच्चा आ गया तो अब हम बात करते हैं क्वालिटी Education की। क्वालिटी Education जो है वो लिंक है इंटीग्रेटेड करिकुलम के साथ, और इंटीग्रेटेड करिकुलम किसके साथ लिंक है? वो सोसाइटी के साथ लिंक है। इसका मतलब ये हुआ कि हमारे पास जितने भी ममालिक हैं, जहाँ कहीं भी हम बात करते हैं, अगर हम वो क्वालिटी Education के पर्सपेक्टिव में बात करें, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन के ऊपर बात करें, तो ये बात ठीक है कि पॉलिटिशियंस पॉलिसियाँ बनाना पहला काम उनका है। सेकंड नंबर पे इम्प्लीमेंटेशन में एडमिन आ जाता है। थर्ड नंबर पे हम कुछ भी बात कर लें, वहाँ पे एक टीचर का रोल है और करिकुलम का रोल है। ये दोनों मिल जाएंगे तो फिर क्वालिटी Education का रोल है। अब देखें, ये तमाम चीज़ें अब इंटीग्रेटेड हैं। हमने बात तो कर ली सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस की, हमने ये तो बात कर दी कि हम क्वालिटी Education देंगे। अब क्वालिटी Education के अंदर भी अब इनइक्वलिटीज़ हैं, या वहाँ पर भी कि कुछ जगह पे क्वालिटी Education दी जा रही है और कुछ जगह पे क्वालिटी Education नहीं दी जा रही, तो वहाँ पर भी आप कैसे सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस पैदा कर सकते हैं? ये पॉसिबल नहीं है। अब ये सिर्फ एक कंट्री की बात नहीं है, ये कम्युनिटी की बात है। यानी दूसरे लफ्ज़ों में मैं अगर बात करूं तो इसमें पॉलिटिशियन से लेकर स्टाफ तक जो इम्प्लीमेंट कर रहा है और जो क्वालिटी प्रोवाइड कर रहा है और जो जिनको क्वालिटी Education प्रोवाइड की जा रही है, इन तमाम लोगों को ये बावर करवाने की ज़रूरत है कि they have to play their own role. हम इससे पहले बात कर चुके हुए हैं पेरेंटल रोल की, कि पेरेंट कोऑपरेटिव कोऑपरेट नहीं करेंगे तो हम कैसे उसको पूरा कर सकते हैं।
देखें, हमने अगर हमने बच्चों के स्कूल के अंदर पंक्चुअलिटी को लेके आना है, उसमें पेरेंट का रोल है। बच्चों की जो एजुकेशन है उसके अंदर स्टैंडर्ड को मेंटेन करना है, उसमें पेरेंट्स का रोल है। बच्चों का जो गैप है इंटीग्रेटेड करिकुलम के अंदर जिसमें हमने डिस्कस किया था, उसमें कम्युनिटी का भी रोल है और पेरेंट का भी रोल है। तो लिहाजा इन तमाम रोल को अगर हम डिफ़ाइन नहीं करेंगे और डिफ़ाइन करने के बाद हर शख्स जो है वो अपने रोल के मुताबिक अपना काम नहीं करेगा, हम उस वक्त तक हम अपने गोल्स को अचीव नहीं कर सकेंगे। जब तक हम गोल्स को अचीव नहीं कर सकेंगे उस वक्त तक हम सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस को नहीं ला सकते।